अगर आप पट्टा में रहते हैं और पार्टी इंज्वाय करना चाहते हैं और संडे और सटडे या छुटी मनाना चाहते हैं इंज्वाय करना चाहते हैं तो पत्ना से सटे बीटा रोड में हाईवे ज़क्षन, रिस्टुरेंट में आप जरूर आएंगे क्योंकि तमाम सुबधाओं से लैस है ये रिश्ट्रेंट चाहे बात करे पार्किंग की या बात करे खाने और लाजवाब स्वाद की तमाम चीजों से पार्टी करने के लिए सबसे अच्छा जगा पटना से सटे बीचा रोड में हाईवे जक्षन रिश्ट्रेंट में जहां पर पूरे परिवार के साथ आप जो है तो पटना में आपको इससे अच्छा रिश्ट्रेंट कहीं नहीं मिलेगा जी हां आज इस रिश्ट्रेंट की तमाम खासियतों के बारे में हम बताएंगे और जो लोग यहां पर इंज्वाय कर चुके हैं उनसे भी हम बात करेंगे कि कितना अच्छा लगा तमाम सुभाओं से लैस और लाइटों से जगमगाता हुआ यह रिश्ट्रेंट आपको काफी रोमांटिक मूड में ला देगा अगर आप कपल हैं और नई शादी हुई है तो आप ज़रूर आईएगा हर सुभधाओं से लैस यह रिश्ट्रेंट है या अच्छी अच्छी सेल्फी लेना च आपको तमाम वालीवूड के गाने से लेकर हिंदी गानों पर भोजबूरी गानों पर थुमके जरूर लगाएंगे तो ऐसे में हम इस रिश्ट्रेंट की तमाम खास्यतों से आपको रूर बरू कराएंगे और दिखाएंगे किस तरीके से लोग यहां पर इंजॉय कर रहे ह देखिए अगर पूरे परिवार के साथ लोग यहां पहुंचते हैं, वो किस तरीके से यहां पर अपना लुप उठाते हुए नजर आते हैं, तमाम तस्वीरे हम आप से साजा करते हैं कुछ लोग यहां पर पहुंचे हैं, रस्ट्रेंट में कहां से आए हैं और कितना मस्ती कर रहे हैं, अभी इन्होंने यहां का लाजबाब भोजन किया है या नहीं, तमाम चीजों के बारे में हम इनसे बात करेंगे, कहां से आई हैं मैं? हम लोग के खनी से आए हैं अभी जस्ट इन्कर रहा है सेल्पी किस्वाज है मजार है राजदूत तो यह राजदूत काड़ी ज्यार्डेंके जीप जो highway junction की पूरे mood में है और यहाँ पर बच्चे जो है काफी enjoy करते हुए नजर आ रहे हैं इस restaurant में और देखे किस तरीके से लोग selfie point भी बनाये गए हैं यहाँ पर selfie भी लेते हैं और मस्ती भी करते हैं और DJ के धुन पे भी नासते हैं गाते हैं मस्ती करते हैं किस तरीके स है आज हम पूरे परिवार के जो लोग couple हैं उसे भी बात करेंगा और किस तरीके से मस्ती मूड में है कि देखे बच्चों के लिए खेलने के भी विवस्ता की गई है यानि कहीं न कहीं बड़ों के साथ साथ बच्चों को भी मस्ती कराते हुए पूरे family के साथ इस restaurant में रहें कांठार लेते हुए आप उपकया जो हमकपी च bisher मूड में है कि आतसे अस देंगा दिन है और रभीवार का दिन काफी टूबर बड़ा दिन होता है कुम Shapbook सब चुटडी परोते हैं और मस्ती करते हैं व्या नाम है अक्छे रा उक्साइन इस अर्पलhigh लेखेकर को पूरी फैमिली को नहीं मेरे पापा मेरी मेरे मेरे ममी और लेटी इस लेटीस लगारा से बहुत अच्छा लग रहर रहा है यह पतना में सपानी एक यहां पर हम लोग ओलेडि क्या बहुत इन सा रहे हैं क्योंकि दूटू बच्चे लोग लिए बहुत अच्छा यहांद पर फार्क है जहांब बच्चे अच्छे से ज्वाय करते हैं ऐसे लहें करते हैं और आसा लगता थए चैनले को था बच्चे लोह केसाथ औल दूर्ज़े के दुन पर जब लोग नासते हिए candi करते है तो काफी मजा आता है और अंदर की तस्वीरे हम दिखाते हैं इस restaurant की कैसे लोग enjoy कर रहे हैं और खाने का जब लुफ्त लेते हैं तो कितना मज़ा आता है जब सारी मस्तियां अगर एक जगा एक छट के नीचे मिले तो ज़ादा मज़ा आता है कि चुके हैं restaurant के अंदर और पहले तो हमने दिखाया कि किस तरीके से लोग selfie point पे selfie का मज़ा ले रहे थे बच्चे किस तरीके से खेलते कुटते नजर आ रहे थे लेकिन अब पूरे family के साथ जब खाने का लुफ्त लेंगे तो कितना मज़ा आता है यह तमाम बातचीत करेंगे कितना मज़ा आता है खाने के बाद और कितना लाजबाब लगता है बोचन कासा लग रहा है यहां पर मैंने दो बार भी आया बहुत ही अच्छा है बहुत सेफ है तो देखे सेफ के भीव से भी देखा जाये और खाने पीने मस्ती और टीजे के दुन पर घाने के बसते हों तो अपने आपको लोग नहीं रोक पाते हैं कुछ और यूबा है किस तरीके से मस्ती कर रहा है कि अबिबूले कि पहसे हैं दो आरा जहां है कि बहुत अच्छा पिंग ह। द्रम अच्छा मैं मुनुलें हैं書 बीगलता है कितना दूर से किस बिरहा है मसली खते हैं कि у का जो इंवार्मेंट है सर बहुत ही हस्मुखा इंवार्मेंट है बहुत ही हम लोग अपना फ्रेंडशिप क्वालिटी टाइम अच्छा खासा हम लोग इंज्वाइए कर सकते हैं अन्दा वकेशन ऑप संडे थोड़ा बहुत तो चिल्डा उठाइए जी जी और जब डीजे बसते हैं उस वक्त क्या होता है देखें उस समय सर कंट्रोल नहीं होता है इंज्वाइमेंट अंदर से उठता है तलब उठता है सर जी इंज्वाइए होना चाहिए और थोड़ा ज कहने ही क्या है सर बहुत बढ़िया सर आरा जी ला उखार देला खीला तो देखें खास तो और पर आरा के लोग है और गाना आरा पर ही पवन सिंग ने गाया था और इस डिश्वेंट में जब भौशपूरी से लेकर हिंदी वॉलिवूट के गाने बसते हों तो काफी लोग करते हैं कुछ और लोग भी है उनसे भी हम पात करेंगे और कितना मजा आरा इस जगह पर आकर कैसा फिल कर रहे हैं कहां से हैं हम तो बगल दानापुर से खगोल से जी काफी ज्यादा अच्छा लग रहा और यहां का टेश्ट हमको बिल्कुल पसंद है तो हम यहां टेली ल शेशन तो जरूरी है क्योंकि अगर खाने कहीं पीने जा रहे हैं और इंज्वाय करने जा रहे हैं तो इंज्वाय का मतलब है तस्वीर जी बिल्कुल तो देखिए तश्वीर दोस्तों के साथ खिश्वाना और सल्पी पॉइंट है जगह अच्छा है कितना अच्छा लग बहुत बहुत अच्छा लग रहा है कैमरा से पोटो की च्वाना के लिए वह कैमरा लेकर आ है क्या कहेंगे बाकी दोस्तों को आने के लिए जगह पर कैसे बहुत है ठीक है अच्छा रेस्टोरेंट है आएगा तो वह भी एंज्वाई करेगा और बनाना चाहिए ने नाना लोग आते हैं काफी लुफ्ट उठाते हैं और खाने के बाद जो वह सवाद निकलता है एक अलग ही मज़ा है पूरे फैमिली के साथ अगर एक छट के नीचे अगर ऐसा जगा मिले तो काफी मज़ा आता है और पूरे परिवार के साथ जब खाने के लुफ्त और खाने के बाद क्या कहेंगे स्वाद बहुत अच्छा है इस लिए तो हम लोग आया है फिर से देखे ये दूसरी बार है और पूरे परिवार के साथ तो देखे किस तरीके से लोग आके इंट्वाइब क्या कहेंगे अच्छा लग रहा है मैं यहां पर अच्छा लग रहा है अभी तक तो नहीं कुछ हाँ मैं ट्राइब करते हूं क्या क्या ओप्शन्स हैं यह देखना है और पूरे परिवार के साथ जो है खास तोर पर इंज्वाय करते हुए हाईवाज जेक्शन जो रस्ष्वेंट है पटना से सटे बीटा रोड में उनसे भी हम बात करेंगे जो यहां के ओनर्स हैं जो ड हमारे साथ संदेश सर हैं जो इस हाईवा जेक्शन डिश्वेंट के डिरेक्टर हैं उनसे हम बात करेंगे और जानेंगे कि क्या क्या आपके दिमाग में कैसे यह कंसेप्ट आ गया अचानक इस तरह के काफी कुपसूरत हुमा है देखने को हमें मिला लोगों ने भी राय द इसी जगा को आपने क्यों चुना पतना से ज्यादा दूर भी हो तो वह एक प्रॉब्लम का है एक बहुत पास हो भी दिखा और थोड़ा गार्डनिंग का थोड़ा साच्छा था यहां पहले से तो इस चिक इसको लिए क्या-क्या सुब्धाएं आप दे रहे हैं और अगर पार्टी करना चाहाए उज्याय करना चाहाए तो किस तरह भी सुथा फैमिलीज के लिए जैसे मैंने किस्पल एरिया रखा है तो गार्डन है वाकिंग के लिए आप आफ्टर बहुत लोग चाहते है कि रिलाक्स हो तो गार्डन है अपना वहां वाक कर सकते हैं प्लस मेरा स्ट्रॉप एरिया भी है एसी हॉल भी और एक अलग से हम लोगों का हॉल है जो सिर्फ बुकिंग पर ही होता है तो वीस पचिस लोगों का अराम से सेटल्मेंट के लिए हैं अगर म्यूजिक सिस्टम है तो दीरे-दीरे म्यूजिक बच रहा है लेकिन आपके यह दिमाद मे सकते हैं तो मैंने इसलिए को सब्सक्राइब की साधी फंक्शन ऐसे नॉर्मली आप रिश्टॉन में नहीं इंजॉय कर सेकते हैं तो मुझे यहां पॉसिबल लगा तो मैंने डीजे कर रहा उसका सिंगर्स भी विकेंड्स में सेक्सोफोन बजाने वाले आते हैं तो हर संड आपको पटना से सटे महज 10-12 किलोमेटर की दूरी पर आप ऐसा सुखधा ले सकते हैं पूरे परिवार के साथ बच्चों को खिलने के लिए जगा बड़ो और कपल के लिए इंजॉय करने की पूरी विवस्था हाइवा जेक्शन में मिलेगा अगर आप भी छुट गये हैं और आप भी अगर अभी तक नहीं आएं तो आप भी जरूर आ जाएं और इस जगा पर आकर इसका लुफ्त जरूर उठाएं खास तोर पर सटर्डे और संडे आपको काफी फायदा मिले वाला है ऐसे ही तमाम अपडेट्स आप तक हम पहुँचाते रहेंगे तब तक के लि ऐसे हैं तरही झाला है और आपको काफी तक, तक हीं, आपको काफी आपको कारा जाएं चायदा जाम खी समको काह हम वाला है भी तक हम पहता है तक हम वायदा बार खाव्त ready हो सकता।